सबसे बड़े ओपिनियन पोल पर। ओपिनियन पोल में अब तक अठारह स्टेट्स में एनडीए को बम्पर सीटें मिल रही हैं। अठारह राज्यों के ओपिनियन पोल में एनडीए तीन सौ के पार है। और अब जरा ये इस वक्त की तस्वीरें हैं पश्चिम बंगाल,
बंगाल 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 में ग्रेटर कोलकाता की पांच सीटें, पांचों सीटें टीएमसी को जाती हुई, तृणमूल को जाती हुई। बंगाल की ग्रेटर कोलकाता की, कोलकाता और आसपास की पांच सीटें जो हैं, पांचों सीटें न्यूज अठारह के मेगा ओपिनियन पोल में तृणमूल कांग्रेस को जाती हुई। अन रीजन वाइज बता रहे हैं, बयालीस कुल सीटें हैं बंगाल की,
यानी रीजन वाइज हम बता रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। अब उत्तर बंगाल की अगर बात करें तो सीधे सीधे आप देखिए सात सीटें मिलती हुई इस मेगा ओपिनियन पोल में नजर आ रही है एनडीए को, जबकि दीदी को, ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस को केवल एक सीट। और अगर इंडी गठबंधन की हम बात करें तो शून्य, अन्य का भी खाता खुलता नजर नहीं आ रहा। रीजन वाइज अगर हम उत्तर बंगाल की अब बात कर रहे हैं।
यानी ग्रेटर कोलकाता में जो पूरा सफाया हो रहा है एनडीए का, वो पूरा वहां पे कवर अप हो रहा है।
जी
उत्तर बंगाल में उससे ज्यादा आ रहा है, सात।
बिल्कुल, जी जी जी।
अच्छा चलिए, अब ये बयालीस सीटों में बात हुई उत्तर बंगाल और कोलकाता, ग्रेटर कोलकाता की। उधर दक्षिण पूर्व बंगाल की जो बारह सीटें हैं वहां पर भी टीएमसी का पलड़ा भारी दिख रहा है। बारह सीटों में सात तृणमूल और पांच एनडीए, एनडीए वहां यानी बीजेपी ही, और कांग्रेस लेफ्ट गठबंधन को कुछ भी मिलता हुआ नहीं दिख रहा है वहां पर।
यहां कह सकते हैं किशोर नेक टू नेक है मामला, थोड़ा ज्यादा पीछे नहीं है, पांच यहां पर दिख रही हैं।
जी दक्षिण पूर्व बंगाल में हाँ पांच दिख रही हैं और, और अच्छी चुनौती दिख रही है, जबकि आप देखिए ना वहां पर ममता बनर्जी की सरकार है।
अगर हम दक्षिण पूर्व बंगाल की बात करें तो तीन रीजन अभी तक हमने कवर किए हैं। जी बिल्कुल,
लेकिन दक्षिण पश्चिम बंगाल जो है, दक्षिण पश्चिम बंगाल बड़ा यहां पर दिख रहा है कि तेरह सीटें बीजेपी को और चार सिर्फ तृणमूल को, और यहां पर भी बाकी किसी का खाता नहीं खुलता हुआ, यानी कांग्रेस लेफ्ट गठबंधन बिल्कुल बाहर।
बड़ा उलटफेर नजर आ रहा है यहां पर। सत्रह सीटें हैं यहां की, जिसमें तेरह सीधे सीधे लीड लेती हुई एनडीए नजर आ रही है और ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस को चार सीटें और इंडिया गठबंधन का खाता यहां नहीं खुल रहा है, ना ही अदर्स का खाता खुल रहा है।
तो अब देखिए फिर कुल जो बयालीस सीटें हैं उसमें बीजेपी पच्चीस, पिछली बार अठारह से बढ़कर पच्चीस, अठारह से बढ़कर पच्चीस।
बिल्कुल, तो ये चौंकाने वाला एकदम से है
चौंकाने वाला आंकड़ा यह कि पश्चिम बंगाल में भी तृणमूल एनडीए से पीछे, तृणमूल कांग्रेस जो अकेली बयालीस सीटों पर लड़ रही है और जो विपक्षी गठबंधन है वो बाकी अलग लड़ रहे हैं, तो कांग्रेस और लेफ्ट अलग लड़ रहे हैं।
किशोर। कहीं ना कहीं आपको लगता है संदेश खाली जो है वो बहुत ही दुखद घटना हुई, लेकिन बिल्कुल पहले जरा सीट शेयरिंग, वोट परसेंट
ये आप देखिए ना, आप आप ये देखिए वोट परसेंटेज देखिए, वोट परसेंटेज बयालीस परसेंट एनडीए को जाता हुआ इस ओपिनियन पोल का अनुमान है, और तृणमूल को भी उतना ही जाता हुआ, लेकिन सीटें कम है। अब ये देखिए, ये गठबंधन होना था जो नहीं हुआ,
जो नहीं हुआ, बिल्कुल बयालीस की बयालीस सीटों पर खुद लड़ रही हैं और ऐसे में सीधा सीधा जो है कांग्रेस से अलग कर लिया उन्होंने अपने आप को, हालांकि इंडिया गठबंधन में आते।
खुद लड़ रही हैं, अपने आप को कर लिया। और, और कांग्रेस लेफ्ट गठबंधन जो है वो भी चौदह प्रतिशत वोट ले रहा है, चाहे वो मुर्शिदाबाद और आसपास की सीटों पर ले रहा हो और लेफ्ट के कुछ पॉकेट से वहां से ले रहा हो और बाकी बंगाल में थोड़ा थोड़ा वोट ले रहा हो, लेकिन चौदह परसेंट जो वोट ले रहा है वो चौदह परसेंट वोट उसका लेना बीजेपी को सीधा फायदा दे रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो पश्चिम बंगाल का वोट परसेंटेज हमने आपको दिखा कि किस तरह से, अब ये ओवरऑल अगर आप देखेंगे ओपिनियन पोल, बिल्कुल पांच सौ तैंतालीस में से चार सौ चौवालीस, इसमें
अब तक का पूरा टोटल जो जोड़ लें चार सौ चवालीस, चार सौ चवालीस के हम बता चुके हैं, तीन सौ सत्ताईस पर एनडीए पहुंच चुका है इस चार सौ चवालीस में ही।
और विपक्षी गठबंधन जो है वो तिहत्तर पर ही पहुंचा है सिर्फ।
बिल्कुल
इसके अलावा अन्य जो है वो चवालीस पर पहुंच चुके हैं, जो ना एन डी ए के साथ है ना जो विपक्षी गठबंधन के साथ।
बिल्कुल, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नारा दिया तीन सौ सत्तर का, उसके काफी करीब अब पहुंचते हुए।
तीन सौ सत्तर बी जे पी के और चार सौ एन डी ए के, तो चार सौ से तीन सौ सत्ताईस पर तो पहुंच ही गए और अभी लगभग अभी निन्यानवे सीटों का आना बाकी है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो चार सौ चौवालीस में से तीन सौ सत्ताईस पर एन डी ए और उन्नीस राज्यों के सर्वे में इंडिया गठबंधन जो है वो काफी पीछे आता हुआ नजर आ रहा है। उन्नीस राज्यों के सर्वे में अन्य को जो है भी नुकसान हो रहा है। तो पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस को पीछे छोड़कर एन डी ए जो है वो शानदार तरीके से आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है इस मेगा ओपिनियन पोल में।
जी हाँ, लेकिन लेकिन जो एक आंकड़ा जो दिखा वो दिखा वोट परसेंटेज का, वो भी वो भी दिलचस्प है बात करने के लिए।
किशोर,
हमारे साथ यहाँ बने हुए हैं मेहमान हमारे साथ स्टूडियोज में शांतनु गुप्ता जी हमारे साथ हैं, विश्लेषक शांतनु गुप्ता जी, उमेश झा जी सेफोलॉजिस्ट हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, अक्कू श्रीवास्तव जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, एक और राजनीतिक विश्लेषक, और लेफ्ट से हमारे साथ विवेक श्रीवास्तव जी हैं।
उमेश झा जी हैं हमारे साथ और साथ साथ दो हमारे साथ मेहमान बाहर से जुड़ेंगे जिनमें सुप्रिया श्रीनेत हैं कांग्रेस की प्रवक्ता और साथ साथ बी जे पी के अजय आलोक भी हमारे साथ होंगे। तो अब जरा चर्चा की शुरुआत की जाए। किशोर, पहले आगाज आप करें।
पहले विवेक जी से पूछें, सर ये गठबंधन देख रहे हैं आप, अगर सिर्फ बंगाल की बात करें, बाकी तो पूरा ओवरऑल तो बात है ही, लेकिन बंगाल में बयालीस परसेंट तृणमूल, चौदह परसेंट आप और कांग्रेस, और बयालीस परसेंट बी जे पी। आपका अलग अलग लड़ना बी जे पी को सीधा फायदा दे रहा है।
नहीं, देखिए, पहली चीज तृणमूल कांग्रेस ने अभी नहीं बोला कि वो I N D I A में नहीं है
नहीं, पर उसने बयालीस सीटों का अनाउंस कर दिया।
शायद, लेकिन उसने ये भी कहा I am not out of I N D I A, I am in I N D I A और जो भी होगा हम पोल पोस्ट करेंगे।
विवेक, जरा मतलब समझाइए ना, क्या मतलब हुआ इसका, सीधे सीधे समझाइए ना आप कि हम हैं इंडिया गठबंधन में लेकिन अलग लड़ रहे हैं, बयालीस सीटें।
चलिए ठीक है, इसका ये मतलब होता है कि लेफ्ट और कांग्रेस केरल, त्रिपुरा, बंगाल में लड़ा करते थे एक दूसरे से, लेकिन दो हज़ार चार में वाजपेयी को हरा करके सरकार बनाते थे। इसका ये मतलब होता है कि कुछ राज्यों के समीकरण में अगर घटक दल आपस में लड़ते हैं फिर भी पोस्ट पोल अलायंस होगा और सरकारें बनती हैं। ये ये विपक्ष की एक राजनीति रही है, अलायंस की राजनीति जो पहले रही है, ये एक चीज़ हुई।
नहीं नहीं वो ठीक है, वो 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 बात तो समझ में आई, लेकिन उससे नुकसान होता दिख रहा है ना।
नहीं, आप देखिए, अब आप इसमें कोई नुकसान नहीं है आपका एनालिसिस। मैं तो इनसे दो सवाल पूछ रहा हूँ, जैसे सेफोलॉजिस्ट बैठे हैं हमारे मित्र, मैंने इनसे कहा आपने दिखाया था प्राइम मिनिस्टर की पॉपुलैरिटी अस्सी परसेंट है, आप कितना प्रतिशत वोट वो, वो, वोट दे रहे हैं एन डी ए को? पैंतीस से चालीस परसेंट के बीच में एक वोट परसेंटेज आता है तो देश में सरकार बन जाती है, और आप पॉपुलैरिटी के ग्राफ को आपके सेफोलॉजिस्ट अस्सी परसेंट दे रहे हैं। तो मैं एक तो इसको क्वेश्चन करूंगा, दूसरा मैं इस बात को क्वेश्चन करूंगा कि बयालीस परसेंट वोट जो आपने बी जे पी का दिखाया है, हम इससे एग्री नहीं कर रहे।
ठीक है,
हमारे हिसाब से हमारे हिसाब से the vote is going to be much lesser. ये लड़ाई संदेश खाली की जरूर क्रिएट की गई है कि so called B J P versus T M C है, पर ऐसा है नहीं ग्राउंड लेवल पर।
जी जी जी, चलिए तृणमूल कांग्रेस के, बिल्कुल बिल्कुल
मानव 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 जायसवाल जी भी हमारे साथ तृणमूल कांग्रेस के जुड़ रहे हैं। तो पहले मानव जी के पास चलते हैं, सुप्रिया जी भी हमारे साथ हैं, अजय आलोक जी भी हमारे साथ हैं। स्वागत आप सभी का। मानव जी, ये अभी दिख रहा है कि आप जो अलग बयालीस सीटों पर लड़ रहे हैं, उससे अगर आप लेफ्ट और कांग्रेस के साथ ही लड़ मिलकर लड़ते तो बीजेपी को फिर भी पीछे छोड़ सकते थे, लेकिन ये फायदा बीजेपी को मिल रहा है जो इल्जाम लगाया जा रहा है बार बार।
चलो तो सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार है। पता नहीं आपने ये कैसे कैसे आंकड़े लगा लिए। अभी बीजेपी ने अपने तो पूरे पूरे कैंडिडेचर दिए ही नहीं। अभी आपको दिख रहा होगा कि बीजेपी के मूलतः बीजेपी के नेता, बंगाल के बीजेपी के नेता आज फ्लाइट पकड़ के दिल्ली पहुंच रहे हैं बीजेपी ही ज्वाइन करने, और उसके बाद आप ये नंबर्स दे रहे हैं। साथ ही साथ ये जो नंबर्स है ना, देखिए जो पोल, ओपिनियन पोल ये जो हो रहा है ना, ये भाजपा अपनी भूमिका बनाने के लिए कि भैया हम बहुत आगे निकल गए हैं, ये जो नैरेटिव जो you know flying voters जो है ये उनके तथाकथित है, लेकिन वास्तविकता क्या है कि भैया दो हज़ार इक्कीस में भी आपका एक आया था ऐसे ही कुछ कि भाई भाजपा को एक सौ पैंतीस मिलेगा, हम कहीं ना कहीं पिछड़ जाएंगे।
जी जी
भाजपा पचास परसेंट नहीं हंड्रेड परसेंट डाउन थी,
जी
यकीनन यकीनन
ट्रिपल डिजिट क्रॉस नहीं कर पाए। और अभी जो आपके सामने हमारे भाजपा के जो नेता बैठे हैं ना, कुछ दिन पहले पूर्व गृह में थे, दूसरे पॉलिटिकल पार्टी में थे, उसमें बहुत बोले थे दो मई दीदी गई, अब की बार दो सौ पार। और ये कहीं भी जाएंगे इनका पहला टॉपिक होगा बांग्लादेशी, हिंदू मुस्लिम, इसके अलावा डॉक्टर आलोक के पास कुछ है नहीं।
ठीक। मानव मानव अब
लेकिन सुनिए
ठीक, माना माना।
देखिए दोनों प्रवक्ता हमारे साथ हैं, हम उनसे जवाब लेंगे।
हुआ क्या, दो मई दीदी छा गई।
देखिए पहले थोड़ा थोड़ा सबके पास जाने दीजिए हमें।
सुनिए।
सुप्रिया जी आपको चर्चा में लाना चाहूंगा मैं। देखिए बहुत अच्छा लग रहा था कि मुकाबला जो है कड़ा होने वाला है, तगड़ा होने वाला है, जब इंडिया गठबंधन जब बना था, लेकिन राहुल गांधी खुद चाहते थे कि तृणमूल कांग्रेस से अलायंस हो, ऐसा हुआ नहीं। ममता बनर्जी ने बयालीस सीटें खुद लड़ेंगी ये घोषणा कर दी बाकायदा एक ग्राउंड में जाकर, और अधीर रंजन चौधरी के खिलाफ ही यूसुफ पठान को उतार दिया बहरामपुर से। कैसे लें इस बात?
आप सबको मेरा नमस्कार। और इस चर्चा में आगे बढ़ने से पहले मैं अपना विरोध दर्ज कराना चाहती हूं, आपत्ति दर्ज कराना चाहती हूं और आशा और विश्वास है कि आप ये त्रुटि का सुधार करेंगे। आपके टॉप बैंड पर एन डी ए चल रहा है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। हमारी अलायंस का नाम इंडिया है, I N D I A, चाहे आप डॉट के साथ ही लगा लीजिए, Indian National Developmental Inclusive Alliance. लेकिन आपके टीवी चैनल पर उसको इंडी दिखाया जा रहा है। ये कौन सी पत्रकारिता है? थोड़ा भ्रम तो पत्रकारिता का भी रह लेने दीजिए। मैं सबसे पहले यह विरोध दर्ज करूंगी और जानना चाहती हूं कि किस हिसाब से एन डी ए लिखा गया है और इंडिया पूरा नहीं लिखा गया है। आप डॉट के साथ ही लगाते, अगर आप I dot N dot D dot I dot A लगा देते तो मुझे आपत्ति नहीं होती।
जी
ये पत्रकारिता का भ्रम ही तोड़ दिया आप लोगों ने।
ठीक है, हमने आपकी आपत्ति दर्ज कर ली, आपने मुझे सुना भी होगा मैंने क्या कहा, आपने शायद सुना नहीं सुप्रिया जी।
ये मैं सबसे पहले बोलना चाहती हूं और मैं आशा करती हूं।
अब जरा सवाल का जवाब दे दीजिए।
नहीं नहीं, एक मिनट, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आपने क्या कहा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आपने क्या कहा। आपके चैनल पर जो मैं देख रही हूं, जो मैं गेस्ट आई हूं, मैं उस पर बोलूंगी।
ठीक, अब जरा सुप्रिया जी ठीक।